अब कुछ खबरें जिलों से। उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने जगदलपुर में बस्तर संभाग के सभी जिलों में किए जा रहे लोक निर्माण विभाग के कार्यों की समीक्षा की। उन्होंने बैठक में अधिकारियों को अच्छी कनेक्टिविटी के लिए सर्वोच्च प्राथमिकता की सड़कों और पुल पुलियों का निर्माण तेजी से पूर्ण करने के निर्देश दिए। उन्होंने तकनीकी मापदंडों के अनुरूप अच्छी गुणवत्ता के साथ समय सीमा में सभी निर्माण कार्यों को पूरा करने को कहा और चुनौतियों को स्वीकार कर बस्तर के लोगों के लिए बेहतर काम करने के निर्देश भी दिए। प्रोडक्शन रिलेटेड फॉर्मूले के तहत बोनस की गणना किए जाने के विरोध में बीएसपी अधि अनाधिशासी कर्मचारी संघ ने मशाल रैली निकाली। यूनियन के अधीक्षक अमर सिंह ने बताया कि यूनियन द्वारा क्रूड स्टील प्रोडक्शन तथा एबीटा के आधार पर प्रोडक्शन रिलेटेड पे प्रबंधन को लागू करना होगा। उन्होंने कहा कि उन्नीस दशमलव दो मिलियन टन क्रूड स्टील उत्पादन तथा 12,400 करोड़ रुपए एबिटा होने के बावजूद तेईस हजार से अट्ठाईस हजार बोनस किसी भी हालत में स्वीकार नहीं किया जाएगा। बेमेतरा में तेरह साल से मासूम के शोषण मामले में साहू समाज थाने पहुँचा। समाज के लोगों ने गाँव के कोतवाल के साथ सहयोगी सरपंच पति पर कार्रवाई की मांग की है। बताया गया है कि बीते दिनों मासूम बच्ची ने जिला अस्पताल में एक नवजात को जन्म दिया था। इस मामले में गाँव के साठ वर्षीय कोतवाल पर शोषण का आरोप लगा है। वहीं सरपंच पति कोतवाल के साथ मासूम का एबॉर्शन करवाने गया था। स्वच्छता ही सेवा पखवाड़े के तहत कोंडागांव जिले के विकासनगर स्थित सामुदायिक भवन में स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में 112 स्वच्छता दीदियों का स्वास्थ्य परीक्षण किया गया और विभिन्न विभागीय योजनाओं से संबंधित स्टॉल भी लगाए गए, जहां पर लोगों को पीएम आवास, राशन कार्ड, श्रम कार्ड, मुद्रा लोन, बैंक लोन, पेंशन, जनधन योजना, आधार कार्ड, स्वास्थ्य बीमा जैसी सेवाओं के बारे में जानकारी दी गई। जांजगीर की सिटी कोतवाली पुलिस ने नौकरी लगाने के नाम पर आठ लाख रुपए की ठगी करने वाले आरोपी जुज्जावारप श्रीनिवास को हैदराबाद से गिरफ्तार किया। आरोपी 2018 से फरार था और कोर्ट ने स्थायी वारंट जारी किया था। दरअसल रविदास चौक निवासी देवनारायण कश्यप ने थाने में इस संबंध में रिपोर्ट दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस बुधराम भारद्वाज श्रीनिवास और उसके साथियों की तलाश कर रही थी। सिटी कोतवाली पुलिस ने श्रीनिवास को छह साल बाद गिरफ्तार करने में सफलता पाई। वहीं एक अन्य मामले में सिटी कोतवाली पुलिस ने ट्रैक्टर के लेन की किस्त पटाने के लेकर अठहत्तर हजार रुपए की ठगी करने वाले आरोपी राहुल यादव को गिरफ्तार किया और उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है।